Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, बहुत से लोगों का ये सवाल आया है कि उन्हें ये कैसे मालूम चलेगा कि उनकी गाड़ी का जो fuse है वो fuse उड़ गया है, fuse जल गया है या fuse खराब हो गया, fuse अपने फंक्शन को परफॉर्म नहीं कर रहा है। मैं आपको बता दूं कि ये पता करना बहुत ही मुश्किल नहीं है, जस्ट दो सेकंड लगेगा और आप बता दोगे कि जो fuse है वो सही है या खराब है। अब फ्रेंड्स देखिए, bike हो, कार हो या दूसरी कोई भी गाड़ी हो, इन गाड़ियों के fuse box में आपको अलग अलग साइज के fuse देखने को मिलेंगे, 10 एम्पेयर, 20 एम्पेयर, 30 एम्पेयर और भी बहुत सारे फ्यूजेस। और जितने भी fuse है वो उस गाड़ी के अलग अलग इलेक्ट्रिक सर्किट के साथ कनेक्टेड होते हैं, जैसे कि एबीएस, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, ecu और भी जो दूसरे इलेक्ट्रिक सर्किट है। और मैं आपको बता दूं कि अगर कभी भी गाड़ी के किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट में जो करंट है वो जितना डिफाइन है उससे ज्यादा अगर करंट बढ़ जाता है तो ये जितने भी fuse है, ये fuse जो है वो जल जाते हैं, ठीक है, ये Blown ऑफ हो जाते हैं। और इस तरह से ये छोटा सा जो fuse है वो गाड़ी के कंप्लीट सर्किट को या किसी एक पर्टिकुलर सर्किट को खराब होने से बचा देता है। अब फ्रेंड्स, अगर आप इन fuse में गौर करोगे तो इन fuse के बीच में आपको एक मेटल का वायर दिखाई देगा। ये वायर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी वायर के वजह से जो करंट का सप्लाई है वो लेफ्ट से राइट कंटिन्यूअसली हो पाता है। तो अगर कभी ऐसा हो जाए या आपको शक हो जाए कि क्या fuse सही है कि खराब है, तो जस्ट आपको ये देखना है कि ये जो मेटल का वायर है कहीं वो ब्रेक तो नहीं हो गया है, कहीं वो टूट तो नहीं गया है। अगर ये जो मेटल का वायर है जो बीच से कहीं से भी क्रैक कर जाए, वो टूट जाए, इनका जॉइंट जो है वो छूट जाए, तो आप समझ जाओ कि जो वो fuse है वो खराब हो गया है, आपको उसे चेंज करना पड़ेगा। जस्ट दो सेकंड लगेगा, आप देख सकते हो और बता सकते हो कि fuse सही है या खराब है। लेकिन मैं आपको यहां पे एक एडिशनल एडवाइस भी देना चाहूंगा कि अगर कभी भी जिस भी एम्पेयर का fuse खराब हो, एग्जाम्पल के लिए अगर आपके गाड़ी का कोई 10 एम्पेयर का fuse जो है वो खराब हो गया, वो Blown अप हो गया, वो जल गया है, तो आप उसके जगह पे 10 एम्पेयर का ही fuse लगाए। ऐसा नहीं कि जल्दबाजी में 15-20 एम्पेयर का लगा दे, उससे नुकसान ज्यादा हो सकता है। वैसे fuse के इस पॉइंट के ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो ही बना दिया है, तो ज्यादा मैं इस वीडियो में उसके बारे में नहीं बताऊंगा, आपको उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो fuse के फंक्शनिंग को लेकर ज्यादा अच्छी तरह जानना चाहते हो तो आप उस वीडियो को देख सकते हो। और I am sure आज की इस वीडियो में जो मैंने आपको जानकारी दी गई है आप इसे समझ गए होंगे कि जो fuse है वो सही है खराब है वो आप कैसे पता कर सकते हो। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलता है अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.